हेलो एंड welcome है दोस्तों आप सब लोगों का Tech MM पर एक बार फिर से। तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाली है उन लोगों के लिए जो कि एक True Wireless earbuds को ढूंढ रहे हैं। पर प्रॉब्लम यहाँ पे ये आती है कि मार्केट में बहुत सारे बड्स अवेलेबल हैं, पर कभी कभार क्या होता है कि उनका प्राइसिंग या तो बहुत ज़्यादा हाई होता है और अगर प्राइसिंग कम होता है तो बहुत सारे फीचर के साथ यूजर को यहाँ पर कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है। पर दोस्तों आज की वीडियो में मैं एक ऐसे True Wireless earbuds लेके आया हूं जिसके अंदर वो सारे के सारे अमेजिंग फीचर आपको देखने को मिलेंगे जो आज के टाइम में True Wireless earbuds के अंदर होने ही चाहिए। और साथ ही साथ में दोस्तों उसका जो प्राइस है वो भी काफी ज्यादा रीजनेबल है और साथ में वो एक बहुत अच्छे ब्रांड की तरफ से भी आते हैं। तो अगर आप भी अपने लिए एक True Wireless एयरबड देख रहे हैं तो ये वीडियो आप ही के लिए है, क्योंकि दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं नोकिया के True Wireless earbuds T3110 को, जो कि एक बहुत ही अमेजिंग और बहुत ही जबरदस्त True Wireless earbuds हैं। अब दोस्तों इसके फीचर की अगर मैं बात करता हूं तो बहुत ही अमेजिंग फीचर आपको देखने को मिलते हैं, वो भी काफी रीजनेबल प्राइस में। सबसे बड़ी चीज जो हमें इस एयरबड के अंदर देखने को मिल जाती है, एक तो ये नोकिया की तरफ से आता है, तो आपको पता है कि नोकिया की चीजें जो हैं वो बहुत ही ज्यादा रिलायबल होती हैं। इसके अलावा दोस्तों इस एयरबड के अंदर हमें नॉइस कैंसिलेशन टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाती है जो कि नॉर्मली इस प्राइस रेंज के अंदर हमें देखने को नहीं मिलती है। इसके अलावा 12.5 mm के ड्राइवर हमें देखने को मिलते हैं, जिससे कि अमेजिंग साउंड क्वालिटी आपको देखने को मिल जाती है। सीरियसली इसका जो बेस है वो बहुत ही ज्यादा अमेजिंग आता है। इसके अलावा दोस्तों इसका जो बैटरी बैकअप है वो भी काफी ज्यादा अमेजिंग है। नोकिया के इस बर्ड के साथ हमें दोस्तों साढ़े बाईस घंटे का जो बैटरी बैकअप हमें देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत ही ज्यादा अमेजिंग है, यानी कि आपको बार बार इन्हें चार्ज करने की जरूरत नहीं है। एक बार अगर आपके बर्ड चार्ज हो जाते हैं तो पांच घंटे लगातार वो चलने वाले हैं, तो ये चीज बहुत ही ज्यादा अमेजिंग है। इसके अलावा दोस्तों ये IPX7 waterproof भी है और इसके अलावा भी बहुत सारे फीचर जो हैं हमें नोकिया के इस एयरबड के अंदर देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम कर लेते हैं नोकिया के इस बर्ड्स की Unboxing और मैं आपको दिखाता हूं इसके सारे के सारे फीचर और ये बर्ड्स जो है किस तरीके से काम करते हैं। तो चलिए फिर जल्दी से Unboxing को शुरू करते हैं।
तो ये है दोस्तों नोकिया के true wireless earphones T3110 का बॉक्स। तो कुछ इस तरीके से इसका बॉक्स दिखता है। इसके प्राइसिंग की अगर हम बात करते हैं तो तीन हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में ये जो है आपको मार्केट में देखने को मिल जाते हैं। Flipkart के ऊपर अवेलेबल हैं, बाइंग लिंक इन डिस्क्रिप्शन, तो वहाँ से आप बाय कर सकते हैं इसको। दोस्तों यहाँ पे बॉक्स पैकिंग काफ़ी अच्छी क्वालिटी की दी गई है। यहाँ पे नोकिया की ब्रांडिंग है और एयरबड्स जो है उनके पिक्चर यहाँ पर बनी हुई है। साइड में आप देखेंगे तो इनके सारे जो फीचर हैं वो यहाँ पर बताए गए हैं, वो मैं आपको डिस्क्राइब करूंगा वीडियो के अंदर, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहना। और यहाँ पे पीछे से कुछ बॉक्स इस तरीके का दिखता है और साइड से आपको सारी चीज़ें बताई गई हैं कि बॉक्स के अंदर हमें क्या-क्या मिलता है। तो चलिए दोस्तों अब जल्दी से इसको हम ओपन कर लेते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ कि बॉक्स के अंदर हमें क्या-क्या देखने को मिलता है। तो चलिए इसे अनरैप कर लेते हैं जल्दी से। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रहा हमारा चार्जिंग केस और ये रहे हमारे दोनों बड्स। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि तीनों के ऊपर यहाँ पर नोकिया की ब्रांडिंग आपको देखने को मिल जाती है। अगर मैं डिज़ाइन लैंग्वेज की बात करूँ तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, आपके एयर के अकॉर्डिंग बने हुए हैं, ईजिली गिरते नहीं हैं, ये चीज़ मैंने खुद फील की है। इनके अंदर रबड़ के ये एक्स्ट्रा बर्ड्स आपको देखने को मिल जाते हैं, तो आप इनको यूज़ कर सकते हैं अपने एयर के अकॉर्डिंग। यहाँ पर मैंने ये महसूस किया कि ये थोड़े से कई बार लूज़ हो जाते हैं, निकल जाते हैं ईजिली, तो इसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान कंपनी को यहाँ पर देना चाहिए था, जिससे कि और अच्छे तरीके से ये लगे रहें, टिके रहें। और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर साथ में आपको ये स्ट्रैप भी मिल जाता है।
जो कि प्रोटेक्ट करता है, आपको गिरने से बचाता है, इसको आप इजीली हैंग कर सकते हैं। तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, ईजिली आप इसे पॉकेट से निकाल सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं इसके चार्जिंग पोर्ट की, तो सी टाइप चार्जिंग बेसिकली इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगी, जो कि काफ़ी बढ़िया बात है। ऑल ओवर डिजाइन लैंग्वेज काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, तो ईजिली आप इसको कैरी कर सकते हैं। चलिए इसको ओपन करके मैं दिखाता हूँ। तो यहाँ पे बर्ड्स आपके आ जाएंगे, लेफ्ट एंड राइट बर्ड्स जो हैं आपके, तो यहाँ पे लगा के मैं आपको दिखाता हूँ। तो कुछ इस तरीके से चार्जिंग इंडिकेशन आपको मिल जाते हैं तीनों में ही, जिससे आपको पता चलता है कि कितना बैटरी वगैरह इसके अंदर बाकी रह गया है। साथ में आपको चार्जिंग के लिए सी टाइप केबल भी मिल जाती है, साथ में एक्स्ट्रा बर्ड्स भी मिल जाते हैं, तो आप अपने एयर के अकॉर्डिंग इन्हें लगा सकते हैं। साथ में यहाँ पर हमें यूजर गाइड भी देखने को मिल जाती है। अब दोस्तों यहाँ पे बर्ड्स की बात करते हैं तो ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, डिज़ाइन लैंग्वेज काफ़ी अच्छी है इनकी। और सबसे अच्छी बात है कि अगर आप Active Noise Cancellation को ऑन नहीं करते हैं तो साढ़े पाँच घंटे का बैकअप आपको सिंगल चार्ज में ये दे देंगे, और अगर आप Active Noise Cancellation के साथ सुनते हैं तो साढ़े चार घंटे का बैकअप आपको यहाँ पर मिलने वाला है, जो कि बहुत ही अमेजिंग बैकअप है। चलिए दोस्तों एक काम करते हैं कि जल्दी से इसको हम कनेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि नोकिया का साइन बना हुआ आ गया है, तो यहाँ पे हमने इसको कनेक्ट कर लिया है। अब हमारे जो बर्ड्स हैं वो यहाँ पर पेयरिंग हो चुके हैं, तो यहाँ पे हमें सुनना है अपना म्यूजिक। सबसे पहले मैं आपको दिखा दूंगा ये कितने ज़्यादा कंफर्टेबली फिट होते हैं, तो आसानी से ये गिरेंगे नहीं, चाहे आप कोई भी एक्टिविटी यहाँ पर कर रहे हो। इसके अलावा दोस्तों म्यूजिक की अगर बात करता हूँ तो बहुत सुपीरियर म्यूजिक क्वालिटी आपको देते हैं। 12.5 mm के dynamic driver इसके अंदर हमें देखने को मिलते हैं, जो कि एनहांस करते हैं आपके लो बेस फ्रीक्वेंसी को। साउंड क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा औसम आती है। दोस्तों अगर हम बात करते हैं इसके कंट्रोल की, तो यहाँ पे टच कंट्रोल आपको देखने को मिल जाते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा कन्वीनियंट हो जाता है आपको, चाहे प्ले करना है, स्किप करना है सॉन्ग को, कॉल्स को एक्सेप्ट करना है, सारे के सारे चीज़ें जो हैं आप यहाँ पर ईजिली कर सकते हैं। दोस्तों आपको कंट्रोल के लिए बार बार अपने फ़ोन में जाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर आपको Active Noise Cancellation का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है, जो नॉर्मली इस प्राइस रेंज में हमें देखने को नहीं मिलता है, और वो ये काम भी बहुत अच्छे तरीके से करता है। आपको जस्ट डबल प्रेस करना है और यहाँ पर Active Noise Cancellation जो है ऑन हो जाती है, और बिल्कुल आपको जो लिसनिंग का एक्सपीरियंस है बिल्कुल ही डिफरेंट लेवल का मिलता है। यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि सिक्स बिल्ट इन माइक्रोफोन के अंदर लगे हुए हैं, जो कि Hybrid Noise Cancellation टेक्नोलॉजी आपको देते हैं। तो इस वजह से क्या होता है कि 80% ऑफ जो बैकग्राउंड नॉइज है वो यहाँ पर कट जाता है, और जो साउंड क्वालिटी है वो आपको सुपर ऑसम देखने को मिलती है। दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है, तो आप इजीली पॉकेट के अंदर इसे कैरी कर सकते हैं, आपको एक्स्ट्रा जो बल्क है वो महसूस बिल्कुल भी नहीं होता है। दोस्तों साथ ही इस एयरबड के अंदर आपको डीप नॉइस रिडक्शन टेक्नोलॉजी भी देखने को मिल जाती है, जो आपका कॉलिंग का एक्सपीरियंस है वो काफ़ी अच्छा हो जाता है, जो नॉइस रिडक्शन है वो बहुत बढ़िया हो जाता है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है जो लोग की कॉलिंग बहुत ज़्यादा एयरबड से करते हैं। के साथ ही दोस्तों यहाँ पर हमें I P X seven water protection भी देखने को मिल जाती है, तो अगर आप इसे बाहर कहीं भी लेके जा रहे हैं, स्वेट हो रहे हैं, आउटडोर स्पोर्ट वगैरह में लेके जा रहे हैं, तो आपको कोई भी दिक्कत यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगी। दोस्तों अगर हम बात करते हैं इसकी कनेक्टिविटी की, तो यहाँ पे ब्लूटूथ 5.1 का सपोर्ट मिलता है, तो ट्वाइस एज फास्ट हो जाती है आपकी कनेक्टिंग। तो यहाँ पे स्ट्रीमलेस जो पेयरिंग यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। अगर आप गेम वगैरह खेलते हैं तो उसमें के बाद लैग वगैरह आपने देखा होगा, तो वो चीज़ यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेगी। दोस्तों अगर इन एयरबड को मैं as short as possible describe करूँ तो यहाँ पे फोर पिलर है मेन इसके। एक तो दोस्तों ये नोकिया की तरफ से आता है, तो ब्रांड जो है काफ़ी अच्छा है, आपको काफ़ी रिलायबिलिटी मिलती है। प्राइसिंग इसका काफ़ी अच्छा है, 12.5 mm के ड्राइवर आपको देखने को मिलते हैं, बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छा है और Active Noise Cancellation आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो ये बेसिक चीज़ें हैं जो इसको बिल्कुल डिफरेंट एंड बिल्कुल खास बनाती हैं, खासतौर पर इसका प्राइस, क्योंकि इस रेंज के अंदर हमें ये सारे सारे फीचर मिलना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पर नोकिया के इस True Wireless एयरबड की Unboxing तो मैंने आपको दिखा दी और सारे फीचर भी मैंने आपको बताए, पर आपको इसे कंसीडर क्यों करना चाहिए या फिर वो कौन-कौन से पॉइंट हैं जो इसके अंदर सबसे ज्यादा खास हैं। दोस्तों पहली चीज, जब भी आप कोई एयरबड लेते हैं या कोई भी एयरफोन लेते हैं या कोई भी ऐसा ऑडियो से रिलेटेड प्रोडक्ट लेते हैं, चाहे वो हेडफोन हो कुछ भी हो, आपको सबसे अच्छी चीज क्या चाहिए? सबसे जरूरी चीज होती है उसकी साउंड क्वालिटी, यानी कि उसकी जो साउंड क्वालिटी है बहुत ही ज्यादा अमेजिंग होनी चाहिए। पर अगर उसकी ऑडियो क्वालिटी अच्छी नहीं है तो आपको बिल्कुल भी लिसनिंग में मजा नहीं आएगा। तो यहां पर इस डिपार्टमेंट के अंदर तो ये जो नोकिया के बड्स हैं वो खरे उतरते हैं, क्योंकि इनकी ऑडियो क्वालिटी बहुत ही ज्यादा अमेजिंग है। और यहां पर मैं आपको बता दूं कि जो बेस है वो बहुत ही अमेजिंग आता है, सुपीरियर साउंड क्वालिटी यहां पर आती है। और दोस्तों इसका सबसे बड़ा रीजन है इसके अंदर जो 12.5 mm के हमें ड्राइवर देखने को मिलते हैं वो बहुत ही अमेजिंग साउंड क्वालिटी प्रोड्यूस करते हैं और जो बहुत ही ज्यादा एनहांस करते हैं आपकी लो बेस फ्रीक्वेंसी को भी। तो दोस्तों यहां पर ये जो चीज है इस बर्ड के अंदर बहुत ही ज्यादा अच्छी है, यानी कि ऑडियो क्वालिटी आपको बहुत ही ज्यादा अमेजिंग मिलती है। दूसरा एक चीज मैं बहुत ज्यादा कंसीडर करता हूं कि जो फिटिंग है वो बहुत ज्यादा अच्छी होनी चाहिए। अब यहां पे मैं आपको बताता हूं कि इसकी जो फिटिंग है वो बहुत ही ज्यादा कंफर्टेबल है, तो इजीली कभी भी आप कोई वर्कआउट कर रहे हैं, बाहर जा रहे हैं, तो ये बिल्कुल भी कान से गिरते नहीं है। तो ये जो चीज है ये भी काफी ज्यादा बेनिफिशियल जो है इनको बना देती है। कई बार मैंने देखा कि काफी सारे मैंने ऐसे एयरबड इस्तेमाल किए हैं कि जो कि होते तो बहुत ज्यादा अच्छे हैं पर उनकी फिटिंग अच्छी नहीं होती, तो क्या होता है कि कान से बार बार गिर जाते हैं, इस तरह की प्रॉब्लम आती है। तो यहां पर यह चीज भी काफी ज्यादा बढ़िया है। अब दोस्तों यहां पे बात करते हैं इसके सबसे बड़े फीचर की, यानी कि यहां पे आपको देखने को मिल जाती है Active Noise Cancellation. और ये जो फीचर है ना ये काफी ज्यादा कमाल का है। आपको जस्ट डबल बार टैप करना है और आपकी जो Active Noise Cancellation है वो यहां पर ऑन हो जाती है। तो दोस्तों आपके मन में आ रहा होगा कि किस तरीके से आपकी ऑडियो को एनहांस करने में हेल्प करती है। तो दोस्तों आपने देखा होगा कि कई बार आप एयरफोन्स लगाते हैं या फिर एयरबड्स लगाते हैं तो यहां पे आपको बैकग्राउंड का बहुत ज्यादा साउंड जो है वो सुनाई देता है, पर जैसे आप Active Noise Cancellation को ऑन करते हैं, डबल टैप करते हैं, तो दोस्तों जो आपका ऑडियो का एक्सपीरियंस होता है वो बहुत ही ज्यादा अमेजिंग हो जाता है, यानी कि आपको कोई भी ऐसा डिस्टर्बेंस नहीं होगा, कोई भी बैकग्राउंड नॉइस का डिस्टर्बेंस नहीं होगा और आप अपना म्यूजिक जो है वो फुल्ली एंजॉय कर पाएंगे। और दोस्तों इसके अलावा एक और बड़ा प्लस पॉइंट जो मुझे इस एयरबड के अंदर लगा वो है इसकी IPX7 rating, यानी कि यहाँ पे अगर आप इसे बाहर लेके जाते हैं रेन में या फिर थोड़ा बहुत पानी गिर जाता है, कोई भी दिक्कत नहीं है, आपके ये एयरबड जो है बिल्कुल भी खराब नहीं होने वाले। तो दोस्तों कई बार होता है कि ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि हम इन्हें यूज कर रहे हैं, एकदम से रेन आ गया है, उसके बाद ये भीग जाते हैं या फिर कुछ और ऐसा सिचुएशन आ गया, तो वहां पर कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। थोड़ा बहुत डस्ट भी आ जाता है तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो रेटिंग इसकी काफी ज्यादा अच्छी है, तो यहाँ पे काफी ज्यादा ड्यूरेबल हो जाते हैं इस हिसाब से, तो आप कहीं भी इन्हें यूज कर सकते हैं, किसी भी एनवायरनमेंट में कोई भी दिक्कत आपको यहां पर नहीं होगी। अब दोस्तों बात करते हैं एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग पॉइंट की जो कि किसी भी एयरबड या एयरफोन के अंदर होना ही चाहिए, जो कि इस एयरबड के अंदर में देखने को मिलता है, वो है इसका बैटरी बैकअप। बहुत ही कमाल का बैटरी बैकअप इसके अंदर आपको देखने को मिलता है। तो अगर हम बात करते हैं Active Noise Cancellation वाले एयरबड की, तो नॉर्मली उनका जो बैटरी बैकअप है इतना अच्छा नहीं होता है, पर यहां पर काफी कमाल का जो बैटरी बैकअप है आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। अगर हम नॉर्मल बैटरी बैकअप की बात करते हैं, यहाँ पे साढ़े बाईस घंटे का बैटरी बैकअप आपको देखने को मिलता है और जो आपके बड्स हैं ये अकेले आपको पांच घंटे का बैटरी बैकअप दे सकते हैं सिंगल चार्ज होने पर। तो ये काफी ज्यादा कमाल की बात है। और दोस्तों अगर आपने Active Noise Cancellation को ऑन कर रखा है और फिर आप इसको लिसन कर रहे हैं तो यहाँ पे बैटरी बैकअप में थोड़ा सा फर्क आता है, यानी कि टोटल जो प्लेबैक टाइम है वो आपको अट्ठारह घंटे का मिलता है। और अगर एयरबड्स की बात करते हैं तो साढ़े चार घंटे का बैकअप आपको सिंगल चार्ज में देखने को मिल जाता है Active Noise Cancellation के साथ। तो यहाँ पे बैटरी डिपार्टमेंट की अगर मैं बात करूं, क्योंकि वो बहुत ज्यादा जरूरी है किसी भी एयरबड के अंदर, क्योंकि आप नहीं चाहेंगे कि बार बार उन्हें चार्ज करना पड़े, तो यहाँ पे इस डिपार्टमेंट में तो ये एयरबड काफी ज्यादा खरे उतरते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं इसके टच कंट्रोल की, तो ये काफी ज्यादा रिस्पॉन्सिव है। तो मान लीजिए आपको कोई भी कॉल रिसीव करनी है, अपने गानों को आगे पीछे करना है, यहाँ पे वॉल्यूम के लिए आपको सेटिंग करनी है, सारी की सारी चीजें जो आपकी फिंगर टिप्स के ऊपर हो जाती हैं। तो यहाँ पे एक्स्ट्रा आपको फोन में जाने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल भी कुछ करने की जरूरत नहीं है, सारे के सारे कंट्रोल जो हैं आपको यहाँ पर इस एयरबड के अंदर मिल जाते हैं। अब दोस्तों मेरा जो अगला पॉइंट है वो उन लोगों के लिए है जो कि कॉल्स बहुत ज्यादा करते हैं, कि लोग म्यूजिक ज्यादा सुनते हैं, कि लोग कॉल्स ज्यादा करते हैं। तो अगर आप कॉलिंग इसके ऊपर करते हैं तो यहाँ पे काफी बेनिफिट आपको होने वाला है। तो दोस्तों इन एयरबड के अंदर आपको टोटल सिक्स माइक देखने को मिलते हैं। इनमें से जो दो माइक है वो नॉइस को यहाँ पर कैंसिल करते हैं और जो एक माइक है वो आपकी वॉइस को पिक करता है और जितनी भी बैकग्राउंड नॉइस होती है उसको कैंसिल करता है, ताकि आपको कॉल्स के दौरान सुपीरियर वॉइस क्वालिटी यहाँ पर मिल सके। तो यहाँ पे कॉलिंग के अंदर भी इसका जो रिस्पॉन्स है वो काफी ज्यादा बढ़िया है। इसके अलावा दोस्तों बात करते हैं कनेक्टिविटी की, तो यहाँ पे ब्लूटूथ 5.1 का सपोर्ट हमें देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे बहुत ही स्टीमलेस आपका जो कनेक्शन है वो आपको देखने को मिलने वाला है, कोई लैग नहीं, कोई यहाँ पर ये नहीं होने वाला कि आपका कनेक्शन टूटेगा या कुछ ऐसा होगा। कई बार होता है नॉर्मली ब्लूटूथ में ऐसा, तो यहाँ पे ब्लूटूथ 5.1 टेक्नोलॉजी की हेल्प से ऐसा कुछ भी यहाँ पर नहीं होने वाला है। तो दोस्तों ऑल ओवर अगर मैं बात करूं नोकिया के ट्रूली वायरलेस एयरबड की, तो ये काफी ज्यादा अमेजिंग एयरबड्स हैं और यहाँ पे टोटली वैल्यू फॉर मनी आपको देते हैं। तो डेफिनेटली दोस्तों आप इसे कंसीडर कर सकते हैं। और आपको इनकी कौन सी बात सबसे ज्यादा अच्छी लगी है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना है। और नोकिया का कोई भी प्रोडक्ट आप यूज कर रहे हैं तो वो भी मुझे कमेंट कर कर आप जरूर बता सकते हैं।
अब दोस्तों बात करते हैं इनकी अवेलेबिलिटी की, तो नोकिया की ये ट्रूली वायरलेस earbuds exclusively available हैं सिर्फ और सिर्फ Flipkart के ऊपर।
तो खैर दोस्तों इनके बाइंग लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में और सारी जानकारी भी आपको वहां पर जाकर मिल जाएगी, तो वहां से आप जाकर इनको बाय कर सकते हैं और सारी की सारी जानकारी ले सकते हैं। तो खैर दोस्तों फिर आज की हमारी जो वीडियो थी वो नोकिया के इन्हीं ट्रू वायरलेस एयरबड के बारे में थी। आपको ये वीडियो कैसे लगी है मुझे कमेंट करके जरूर बताना। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, इस तरह की और वीडियोस के लिए शेयर करें। और दोस्तों फिर जल्दी मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, और तब तक के लिए take care and bye bye.